Relax guys, relax. ये जो न्यूज़ आई है कि World Federation of Medical Education NMC को रिकॉग्नाइज कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि अब आप डायरेक्ट बिना एग्जाम के UK, ऑस्ट्रेलिया और यूएस में जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। इसका सिंपल सा एक मतलब है कि पहले क्या होता था कि अगर आप Usmle, Plab, ऑस्ट्रेलिया के लिए किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको उन एग्जाम के अलावा अपनी जो Mbbs डिग्री है अपने कॉलेज को वेरीफाई करवाने के लिए एक ECFMG और एपिक का वेरिफिकेशन करवाना पड़ता था किसी दूसरे प्लेटफॉर्म के थ्रू। वो आपका कॉलेज वो डिग्री वेरीफाई करते थे कि हाँ आपने जहाँ से Mbbs करी है वो सही है या नहीं, आपकी डिग्री वैलिड है या नहीं है। बस वो स्टेप कम हो जाएगा। इसका मतलब ये कहीं से कहीं तक नहीं है कि आपको वापस अब Plab, Usmle और ये एग्जाम नहीं देनी है, सब कुछ देना है आपको। सिर्फ एक स्टेप कम हो जाएगा जिन्होंने इंडिया से Mbbs करी है। बट जो भी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए इसमें कोई वो नहीं है, क्योंकि आपने दूसरे कंट्री से Mbbs करी है। ये सिर्फ इंडियन कॉलेजेस के लिए वैलिड है जिन्होंने इंडिया से Mbbs करी है। आपको अभी भी वही ECFMG, EPIC के थ्रू ही वेरिफिकेशन करवाने पड़ेंगे सारे। तो होपफुली ये इशू आपको रिजोल्व हुआ होगा, आपको समझ आ गया होगा माइंड में। मुझे भी बहुत क्वेश्चन आ रहे थे, डायरेक्ट आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो इन कंट्री में, आपको अभी भी Plab, USMLE, AMC exam देना ही पड़ेगा to practice in Australia, UK and US या कनाडा, किसी भी कंट्री के लिए। होपफुली ये वीडियो आपको समझ आया होगा। Please share with your friends. Thank you.